बुट इबनिंग और वेलकम बैक तो अनदर अमेजिंग एपिसोड और वुडी डूट्स और यह हमारा लास्ट ट्रिप है अवरंगाबाद में और फर्स्ट अट्रैक्शन जो हम लोग यहां पर देखने को आये थे वह है सिद्दाद गार्डन यहां यह एक जू है लेकिन अ पानी पूरी खाने के लिए और पानी पूरी खा करें यहां से दूसरे एट्रैक्शन पर जाने की कोषिश करेंगी तो यह पानीपूरी आप कितने साल से बनाते हो यहाँ पर और यह एरिया का नाम क्या है पानीपूरी को आउरंगाबाद में क्या बूलते है पानीपूरी कुछ अलग नाम नहीं होता है यह मेरे पीचे देख सकते हो दोस्तों सारे लोग इहाँ पर आये हैं जू में जाने के लिए लेकिन बंद देखें डिस्करेज हो गया है पता नहीं यह कब खुलने वाला है लेकिन फिलाल के लिए हम बढ़ रहे हैं हमारी नेक्स लोकेशन पर पहुच चुके हमारे सेकंड लोकेशन पर यह जो लोकेशन मैरे लिए बंद श्रू है आयाम्य का रिकृुटिंग सेंटर आउरंगाबाद का तो यहां से लोकेशन मैं होता है और यहां सेही रिकृुट हों थे मेरे फादर और वह सेंटर में अपको बताता हूँ स्टेशन हेड़कॉर्टर फिर महाँ से जैसे आप आगे बढ़ोगे यह पूरा केंटॉन्मेंट एरिया इसको बोलते हैं यह है गनर्स और यहाँ पे यह गन्स लगाई है पुरी तरह से और यह है एंट्रेंस यहाँ पे लेकिन जाना अलाउट नहीं है तो जैसे कि आप यह देख सकते हो यह शायद से वार में यूज हुई मशीन गन है इसको निश्टनाबूष कर देता है निश्टनाबूद कर देता है यहाँ से आर्मी का रेकूरूटमेंट होता है और बाकी का प्रोसेस तो डिस्क्रीट है दोस्तों तो हम तो आपको सिर्फ बेसिक आइडिया दे रहा हूँ मेरे लिए स्पेशल इसके लिए था कि मेरे फादर यहां से रिकूरूट होए थे इस बेस से तो मुझे आके यह देखना और आपको दिखाना जरूरी था इसके लिए मैं यह आपको इस जगे पे लेके आया अभी थर्ड लोकेशन में जाते हैं और मैं आपको बता दाओ कि यह क्यों स्पेशल है मेरे पीछे यह आउरंगाबद की सिमेट्री है जहां पे मेरे फोर फादर्स मेरे डैडी के रिष्टेदार ममी के रिष्टेदार आपको बहुत बड़ी जगा है तो इसमें एक्जाक्ली कहां पे है सबके वो मुझे लोकेशन पता नहीं है तो मैं आपको देखा नहीं सकता कमेंट करके बताइए कौन-कौन सिमेट्री में गया है और विटाउट एनी कॉस के लिए तो सबको जाना पड़ता है हमें भी एक दिन जाना है लेकिन मैं बच्पन में आया था जब मेरे फैमिली मेरे मम्मी और मेरे डैडी के मम्मी टैडी का जब इंतिकाल हो गया था वो डिसीज हो गयते तब आया था और ये अभी लगबग 20-25 साल पूरानी बात है तो वी वज़ ड्राइविंग अक्रॉस हम जा रहे थे दौला था तो ये रस्ते में पड़ा तो मैंने सोचा कि आपको भी इसका कवरेज करवाता हूँ तो सोनल और मैं या जिस्ट वाकिंग डाउन और एंड तक जाके देखते हैं इफ यार एबल तो फाइंड और जिस्ट पेयार होमेज बिकॉस वी जिस्ट बिलीव इन वान थिंग की पेयलोग जिस्ट क्राइश तो कम बैक फॉर्चुनेटली बहुत गुमने के बाद भी हमें लोकेशन नहीं मिला या सॉरी गाइस हम नहीं बता पाए बदेट सोगे अट-लीस वी केम यह इस कितने लोगों को यह इस कितने लोगों को कहरी लगता है कमेंट करके बताइए दुनिया से हटकर यहां पर एक अलग शान्ती है वह देर इस नो इमोशन इस नो पेन इस नो लाफ्टर यूमन बिहेवियर की ऐसी कोई भी क्वालिटी आपको यहां पे नजर नहीं आएगी तो यह जैसे कि अपने हमारे पुराने ब्लॉग में देखा था कि हम बैटरी के खतम होने के कारण हमें होटेल रूम वापस से भाग के आना पड़ा हो और हम दौलता बाट फोर्ट आके भी उसे कवर नहीं कर पाए तो स्पेशली हम आप लोग के लिए वापसे 45 तो 50 किलोमेटर जस्ट तो शो यू गाइज हाव ब्यूटफुल दौलता बाट फोर्ट एस हम लोग 45 किलोमेटर हम हमारे रेश्टरांट से होटेल से आये है और आज यह दौलता बाट का फोर्ट आपको देखाने वाले तो जैसे कि आप जानते हो दोस्तों मैंने आपको व्लॉग में बता है कि कोई भी अप हेरिटेज साइट पे आते हो तो कैश पैसा नहीं लेते है गौर्मेंट ने एक लिंक बनाई है जिस लिंक पर आपको जाकि उसपे सिटी सिलेक करना पड़ता है और कौनसे साइट आपको देखना है वो सिलेक करना पड़ता है त पर जाने के बाद आपको city select करना है heritage select करना है on the spot booking भी कर सकते हैं वहीं online payment debit card UPI कर सकते हो या आप pre booking भी कर सकते हो आने से पहले तो guys we are entering the दौलत अबाद fort now तो guys छोटी सी formality के साथ हम दौलत अबाद fort में enter हो गए हैं और आपको भी इसका view दिखाते हैं तो ये cannon gallery है दौलत अबाद fort की तो ये शायद से ये fort के भार ये cannon लगाए जाते होगे जब दुश्मन आते रहेंगे तो यहां से cannon दाल दिया जाता होगा और ये explosion आता होगा enemy से protect करने के लिए तो ये cannon number one है this is cannon number two this is cannon number three this is cannon number four this is cannon number five guys ये पूरानी टाइप की दुर्बिन है जो कासे fort के उपर नजर रखने के लिए से भार देखने के लिए बनाई जाती थी जैसे कि आप देख सेकते हो beautiful animal का face है ये और ये मुझे लगता है हजार साल से पूरानी ये दुर्बिन है और size की यहां पर तोप रखी है आज गाईज लुक एद दी magnificent entrance तो यह है यहां का entrance और यह रहा दुसरा entrance अंदर जाने के लिए तो हम जाएंगे अब अंदर so guys अब जैसे कि यह entrance यहां से देख सकते हो so we are heading straight into the दौलतबाद फोर्ड तो यह दौलतबाद फोर्ड के अंदर हम जा रहे हैं अब restoration का work भी चल रहा है guys तो guys मुझे लगता है कि उस पुराने जमाने पर यहां पर शायद से यह animal shelter होगा जहां पर वो अपने animals रखते रहेंगे जैसे कि घोड़ा और चुप जानी it's really been amazing guys और आपको जरूर विजिट करना चाहिए अवरंगाबाद यह मुंबाई से सिर्फ 390 km दूर है you got trains every day you got buses every day अपके खुद के vehicle से भी आ सकते हो यहां पर आने के बाद आप cars और scooter higher पर रहे सकते हो at a reasonable rate तो explore करने के लिए खाने के लिए बहुत सारी चीज़े आउरंगाबाद में एक हफते में टना टन हो जाओगे और सस्ते में है दोस्तो ऐसे भी नहीं कोई आपको 20-25-30,000 रुपर खर्चा करना है अगर आप अकेले आते हो तो एकदम minimum भाव में हो जाएगा family के साथ भी आते हो तो एतना expensive नहीं होगा लेकिन this trip is a memorable trip guys दौलत अबाद फोर्ट में गुमते गुमते आए और हमें हमारे प्यारे से fans मिले आए बई दौलत अबाद फोर्ट आए और यह जितने भी भाई मिले तो पूरा फोर्ट गुम के आगए तुम्हें का इंस्टाग्रम आएडी का तुम्हें नहीं का आएडी आए तुम्हें का आएड़िया है तो गाइस अपने सबका इंस्टाग्राम आइडी सुन लिया होगा तो प्लीज इने फॉलो कीजे और बहुत सर अप्याइड जैसे उनको शप्पट करते हमको पर इन्स्टाग्राम पर थोड़ा है प्लाइक जाते है यह एक गंटे का ट्रेक है और बंध होने को सिर्फ 30 मिन्ट वाकी है तो मैं आपको बताता हूं तीन घंटे के बाद हमारी बस है घर जाने के लिए क्यूंकि सारी ट्रेंज यहां से बंद है कल के लिए और आज के लिए तो हमें दो दिन हम रुक नहीं पाएंगे इसके लिए आज ही हमें बस से जाना पड़ेगा तो गाइस हम आगे बढ़ रहे हैं और जादा से जादा कवर करने की कोशिश करेंगे तो गाइस यह यहां का फोर्ट का दर्वाजा है जो उपर जाता है यह लगबग एक घंटे की ट्रेक है दोस्तो और हमारे पास सिर्फ बचे 15 मिर्ट तो जितना हमारे से कवर हो पाएगा उतना हम कवर कर लेंगे मेरे बैक पैक पचास किलो का है और यह पचास किलो का मैं बैक पैक लेके ट्रेक कर रहा हूँ इस वेरी चैलेंजिंग जॉब गाइज बट सिर्फ आपके ले क्योंकि आपको मैं दौलत अबाद फोर्ट देखा नहीं पाया सोनल पूरी तरह से ठक चुका है सोनल जो तुम्हारा हाल है मेरा हाल है तो यहां पे रेश्टोरेशन वर्ग चल रहे हैं अब बूल बूलेया तक जाने की कोशिश करेंगे अब बूल बूलेया की तरफ पहुच रहे हैं तो गाइस यह उपर चड़ते चड़ते सास लग गई है और इतना प्यास लग रहे हैं लेकिन एक में प्रॉब्लम है कि अब पानी की बॉटल कैरी अगर करना चाहों अपनी तो आपको इसके उपर एक लेबल लगाना पड़ता है जो लेबल है बीस उर्पेगा और पानी ही बीस उर्पेगा है तो मैंने और सोनल ने डिसाइड कि अब वर्त नहीं है वो लेबल लगा के लेकिन हमने एक गल्ती करनी तो वो लेबल बचाने के चकर में हमने बॉटल का पानी पी के वो बॉटल फेग दिया एंड विए जिस डाइंग है ऐसा लग रहा है खर्च कर देना चाहिए था बीस रुपया अभी गभी कंजूसी नहीं है नीची अदेट सब्सक्राइज यह चोटा सा पुल है आप जैसे कि देख सकते हो कि पुरा पानी से भरा हुआ है जैसे कि यह बिरेज वाबल कर रहा है लेकिन इस वाद दॉलातबात फोर्ट बंद होने वाला है लेकिन फटाक से मैं भूल बलाईया की तरफ जाने की कोश्ष़ए कुटे भूल बलाईया को गाइस मैंने मेरा फैर्श फ्लैश्छ लाइट कर दिया है और जैसे कि अब देख सकते हों कि यह पूरा अंधेरा है यहां से गोश्ष विल बूलईया है इसका नाम सच में भूल बूलईया है आपको पता नहीं कि कहां से जाना है और कहां से निकलने का है ओ माई गॉड इतना अंदेरा है कि guys you will not know कि ये कहां से आना है और कहां से निकलना है और ये ये और एक पैसेज है यहां से guys it's pitch dark एक छोटा सा लाइड नहीं है बिना लाइड के तो आप यहां पर आई नहीं सकते oh my gosh so guys full on अंदेरा अगर यहां पर अगर अपकी mobile की बैटरी या टॉर्च बंद हो जाता है तो भार निकलना मुश्किली नहीं ना मुमकिन है तो guys यहां से थोड़ा सा लाइड आया होग जगा है guys it's pitch dark the stairs are steep, straight and very tiring but it's worth it guys this is worth it guys it's time to stop the time I'm just moving out guys this is the view from the fort guys this is the view from the fort guys वो रहा बाह का entrance जहां से हमाई और यह यहां से पूरा फोड देखता है दॉला था बहुत फोड आने का एक एड़वाइज है दोस्तों कि पानी के बॉटल के लेबल के लिए the stairs are so steep guys बॉटल के चलने की बहुत जादा जारवाद है यह जार आने काई जारवाद है तो तो इस तेकिंग इस रिस्स फो इपाइस मुझे सिरफ भार निकल ला है आ इस वांडरिंग सिरफ गॉल गुमराओ भार निकलूंगा पता नहीं इस पिच डाक इतना अंदेरा है और इतनी गर्दी है इस तो इस दो आउट एक ही बुलबुल है के तीन चक्कर लगा दी है लेकिन मुझे उसका एक्जेट ही नहीं पता चल रहा था फाइनली थैंक गॉड आउट बहुत ज़्यादा स्क्यारी है एक बुलबुल से आने के लिए दो लेख दो से अड़ाई तीन चक्कर में नहीं थे अंदेरी गली में अपसे लगा रहा हूं आम जस आउट ओ ब्रेध मैस इतना पानी पीना मुझे लगता है पानी पीलो आई पानी पीलो इतना पानी पीलो यह एक तोप है जो एक मिनार पर है मैं यहां से चड़ के आपको बता था तो यह रहा वह तोप तो यह तोप पर जैसे कि आप भेग सकते हो यह शीप का इस एड़ ऑफ शीप नीचे ही बेटा था वह आया नहीं अब हमें यहां से हमें कई खाने जाना है और हमारे फ्रेश होने के लिए कोई होटेल भी दूनना है वह यहां से लगबख 35-40 km दूर है इस गोन भी डिफिकल्ट जर्नी फिर फ्रेश होने के बाद हमें बॉम्मे भी जाना है विच इस राउंड अबाओ 390 किलोमेटर्स इस गोन भी ए हेल लॉड अफ जर्नी टू हों मुझे लगता है मैं कल घर पे पहुचके उटूंगा नह यहां पर पीने का पानी मुझे मिल चुका है लेकिन मुझे पता नहीं कितना सेफ है लेकिन बीमार होने से अच्छा तो बीमार होना ठीक है अच्छा यहां पर द्रिंकिंग वाटर नहीं लिखा है लेकिन यहां मैं थोड़ा सा पी ले तो अडलीस सोनल नहीं पी सकते उसका यहां मैं और सोनल अभी दोला तबाद फोट के भार निकल रहे है और हम जा रहे हैं अभी बजार क्योंकि हमें आज रात को घर निकलना है तो हम घर लेके जाने के लिए थोड़े स्वीट दून रहे है तो स्वीट पार्सल ले ले लेंगे बस बो बेटे बेटे ही सो जाएंगे तो सी यू इन बजार गाइस एपरेंटली जैसे कि मैं फोट के भार निकल रहा था और मुझे तब याद आए कि मेरी गाड़ी की चावी घूम चुकी है तो मैं भाग भाग के आया और यहां पर पारकिंग में मैं आया हूं और पहला पानी प बेट कर रहा हूं तो सोनल आके वो टिकिट दे दे तो हमें हमारी चावी मिल जाए फिर वी कन गो हूं गाइस मैं पारकिंग में कर लाद है और उनके कोईन कोलेक्टर मिला है तो आइए उनसे मिलते है और उनके कोईन्स भी देखते हैं सो यह रहे यह रहे सारे कोईन्स तो तुमसे नाव कहे है तो माजित कान, आप हिंदी बोलते हो कि हें एक नी बोलते हो माजित कान बोलते हैं यह कितने सल से अप कर रहे होvision का मैं stimmt गहीं हफ़ों financial तो इसमें कुण से कॉन से कोईाते हैं इसमें बिरिटिश के कॉईन है ए एक पैसा है अपने आदादी के बातका था को इंडिपेंडिनेंस के बात का ये एक पैसे का QUOIN है एक मेंट जैरो में lipstick 1957 इंडिन के पैसे का इंडिया के इंडिपेंडनेंस के बात का एंडिया को धिर नहीं कहा है तो उसको रैण ड्बू पैसा देला जोनि थेला पोरा नहीं यह पुराने जमाने का डेला है डबू पैसा बोलता है इसे तो सोनल आ चुका है सोनल वो चिट्टी दे तो यह उसके बिना चावी नहीं दे रहा है इसे यहाँ पर आपकी चिट्टी और प्लीस चावी दे दो हम लोग इतना डर गए था कि बोला कि यह स्कूटर यह अंकल हमारे पारकिंग वाले बहुत इमान दार है हमें गाड़ी की नहीं गाड़ी की चावी हमें वापस दे दिये थैंक यू सो मच अंकल और भाई से भी अगर भाई सब आपको व्यूवर्स यहां पर आएंगे डौलातबाद फोर्ट में तो आपको कहां मिलेंगे अगर उनको कौईन और यह इस्ट्री के बुक्स में इंट्रेस्ट होगा तो आपको कोईन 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 और जरूर मिलिये इंसे वाइस टोड़ दोड़ तो आज जैसे कि आपने देखा कि हम ने ग्रेवियर्ड विजिट किया हमने वह जगह देखी जहां से आर्मी का रेक्रूट्मेंट होता है सिद्दार जू आपको दिखा नहीं सके क्योंकि वह 15 फेबरवरी को खुलेगा दौलताबाद फोड दिखाया फिर आपने जैसे कि देखा इमानदार आदमी जो हमने बाइक की चावी भूल गए थे और पिचारों ने हमें बाइक की चावी दी और आज इतने ड्रेंड आउट है थैंक्यू सो मच गाइस फोर त्यूनिंग इन अब व्लॉग के एंड में पहुचे है और मैं और सोनल यहां पे तंदूरी चाई पीने को रुके हैं तो यह रही तंदूरी चाई तो यह रहा दूद ले लिया है तो यह रहा दूद ले लिया है बाइक के बाद 6 फ्लेवर मिलते हैं हमने 6 के 6 फ्लेवर और कर दिये हैं और 6 के 6 फ्लेवर हम टेस्ट करेंगे फर्स्ट फ्लेवर आने वाला है रोज तो मैं आपको बता देता कैसे बनेगा तो गाइस यह हमारा रोज तंदूरी चाही रेडी है एक तम रोज वाला फ्लेवर आ रहा है सोनल ट्राइगा रोज वाला तो मैं सोनल के बाद जाता हूँ एक प्याली में दोनों दोस्त आधी आधी चाही प्याली इसे प्यार बढ़ता है एक तम रोज का टेस्ट आला है दोस्तों सही में मस्का पाव लेते हैं मस्का पाव भी मिलता है तो चाहे के साथ मस्का पाव का बहुत जादा मजा आएगा जितने भी फ्लेवर यहां पे तंदूरी चाहे में यूज़ है एक भी एसेंस नहीं है यहां पे अलग अलग फ्लेवर की पत्ती दाली जाती है तो पहला रोज़ वाली पत्ती ती अब यह मैंगो वाली पत्ती है फिर उसके पाद जो थर्ड आएगा उसके बार में मैं आपको बताऊँगा तो अब यह मैंगो वाली ट्राइ करते है यह हमारा बन मस्का रेडी हो चुका है तो जैसे कि आप यह देख सकते हो कि यह पत्ती है रोज वाली पत्ती बिलकुल एसेंस नहीं यूज किया जाता है और रोज तो एक स्टार्टर था बहुत जादा फ्लेवर्फुल था अब मैंगो ट्राइ करेंगे और अलग अलग फ्लेवर्स ट्राइ करेंगे बहुत मज़याने हो लिए यह है मैंगो फ्लेवर्ड पत्ती सच में एक तुम मैंगो का स्मेल आए तो यह जो रोट्रिम हमने ली है यार अमेजिंग हमें क्या क्या सीखने को मिला है अलग अलग चीजे देखने को मिली है अलग जराव सचाए तंडरी चाए खुंड तंडरी चाह बन मस्क आए अभी हमारा तीन फ्लेवर है, एक चॉकलेट है, एक वनीला है, और एक केसर, तो तीन फ्लेवर और ट्राइ करेंगे हमारे पीछे तंदूरी चाई के मैनेजर है, कम ओनर भी है, तो आईए उनसे बात करते हैं हेलो, मेरा नाम पर्वीन है, है एक वाम दोरांगाबाद, हमारी स्वाव है दंदूरी चाई, व्योट को भी हम लोग का यह नवाब पैमली पैमली पैस्कार है, हम लोग का एक वामशेप्ट है, इस चाह का, इसमें बहुत सारे क्लेवर से, देशर है, चॉक्लेट है, पैनेला सब बिदावड आइसेंस दब की पत्ती है और आप लोग आके ठ्राइक के लिए कुछना लोकेशन क्या है यह लोकेशन और अरगाबाद में आपको मीट मीट मीटे में आपको पाजी धावे के एकदम साम में अपको गुपे और इसका टाइमिंग क्या है इसका टाइमिंग काम में है सादे बारा एक बज़े क्लोस है और यह हफता के सातों दिन साल के 365 दिन चालू रहता है हमें तो बहुत माज़ा है तंदूरी चाय पीके और इनके ओनर को एकदम फ्रेंडली है हाईजीन है तो प्लीज यहां पर आईए जभी अब दौलतबाद अलोरा की तरफ जाएंगे तो ज़रूर आईए और इसे ट्राइ कीशिए अब आरा है केसर अब आरा है केसर अब आरा है केसर में मला ही जा रही है दोस्तों केसर और वनीला वाला चाय रेड़ी हो गया है तो हम फटा फट पीते हैं और यहां से निकलते हैं दोस्तों लेट हो चुका है अलड़ी यह रही हमारी वनीला वाली चाय केसर मलाई वाली तंदूरी चाय अब आ गई है हमारी केसर मलाई वाली तंदूरी चाय पीने के बाद इतनी एनरजी महसूस कर रहे हैं तो आज हम बहुत सारी अमेजिंग प्लेस में गए और तंदूरी चाय पी और हमने वनमस्का गाया बहुत सारी जगाये देगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक शेर सब्सक्राइब कर दें अपन इसे फ्रेंड्स के साथ शेर करना और पूरी डूट्स चैनल को ऐसे ही प्यार देते रहना तब तक के लिए इश्योगोई लियो साइडिंग आफ गाइस